हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे, मस्त होंगे, बेहतर होंगे, आपकी पढ़ाई बेहतर चल रही होगी बच्चों। और आज के इस लेक्चर में हम यंग के प्रयोग में फ्रिंज चौड़ाई कैसे निकालना है वो चीज़ यहाँ पर हम चर्चा करेंगे। दीप्त फ्रिंज चौड़ाई मतलब जैसे मान लीजिए कोई प्रकाश किरण हम किसी स्लिट से गुजारते हैं और उसे एक पर्दे पर प्राप्त करते हैं तो पर्दे पर कुछ हमें प्रतिदीप्त दिखाई देती है, उनकी चौड़ाई क्या होती है उसके बारे में चर्चा करेंगे। जो काला धब्बा दिखाई दे जाए, बिल्कुल दिखाई ना दे, वो बच्चों कहलाता है हमारा अदीप्त, और जो हमें दिखाई दे जाए वो दीप्त कहलाता है। बिल्कुल बहुत ही कम समय में सिंपल तरीके से आपको समझाने की कोशिश करूंगा। कुछ बोर्ड में बच्चों इस चैप्टर से पांच अंक के क्वेश्चन नहीं आते तो वो वाले बोर्ड वाले बच्चे ना पढ़ें तो भी चलेगा, लेकिन जिस स्टेट बोर्ड में इस चैप्टर से पांच अंक के क्वेश्चन आने हैं, जैसे एमपी बोर्ड में इस साल पांच अंक का क्वेश्चन पूछा जाएगा, तो ये प्रश्न बच्चों फ्रिंज चौड़ाई का व्यंजक पूछा जा सकता है और बहुत ही सिंपल है, बस थोड़ा सा आपको ध्यान देना पड़ेगा। चलिए शुरू करते हैं बच्चों। यहाँ पर फिलहाल आपको पहले डायग्राम समझो कि माना एक संकीर्ण है, यहाँ पर देखो संकीर्ण स्लिट है, स्लिट से प्रकाश स्रोत को गुजारा जाता है। संकीर्ण का मतलब जैसे मान लीजिए ब्लेड है और ब्लेड दो ब्लेडों को आपस में मिला दो तो संकीर्ण भाग बन जाएगा। ब्लेड मेरे पास अभी फिलहाल यहाँ पे था लेकिन अभी नहीं मिल रहा है, नहीं तो मैं आपको संकीर्ण भाग दिखा देता बच्चों। संकीर्ण मतलब ये अत्यंत पतला भाग जहां से प्रकाश किरण एकदम, जैसे मान लीजिए आपका घर कोई भी छतदार नहीं है, अर्थात पक्का घर नहीं है बच्चों, छत उस पर नहीं है, और उसके अलावा मान लीजिए कच्चा घर है और एक छोटा सा छेद है, वहां से प्रकाश किरणें आ रही है, एक छोटा सा छेद बारीक है ना, तो वो संकीर्ण भाग कहलाया उस छत के लिए, यानी वो कच्चे घर के लिए। इसी प्रकार से हम मान लीजिए टार्च को यदि एक ऐसा व्यवस्था बना दें कि वहां से एकदम पतला प्रकाश किरण निकले तो वो संकीर्ण भाग कहलाएगा। मतलब पूरा पूरा का पूरा आप ब्लैक कवर से उसे ढक दो और एक पतला सा भाग खुला रख दो तो वहां से प्रकाश किरणें निकलेगी, संकीर्ण निकलेगी। तो उसी प्रकार यहाँ पर एक स्लिट बना दिया गया है, एकदम संकीर्ण भाग। ये स्लिट है बच्चों, ये इस स्लिट से हमारा जो प्रकाश किरण है अत्यंत पतला भाग यहाँ से निकलता है। इसके समांतर ही यहाँ पर दो संकीर्ण स्लिट और है, एस वन और एस टू, मतलब इसके समांतर ये संकीर्ण स्लिट, यानी यहाँ से प्रकाश प्रकाश किरणें गई हैं तो एक यहाँ से प्रकाश किरणें जाएगी और एक यहाँ से प्रकाश किरणें जाएगी, कुछ इस प्रकार से। ठीक है कि हमने पहले संकीर्ण स्लिट माना है, एक हमारा एस है और इसके समांतर हमने दो संकीर्ण स्लिट एस वन और एस टू ले लिया है। ठीक है, एक दूसरे के समांतर है। अब एस वन और एस टू के बीच की जो दूरी है उसे हम डी मान के चले, स्मॉल डी। ठीक है, दोनों के बीच की दूरी स्मॉल डी है। अलग से थोड़ा सा डायग्राम बनाना मैं आपको सिखाऊं तो पहले हमने एक छोटा सा संकीर्ण स्लिट लिया बच्चों, ठीक है, इसके समानांतर हम दो स्लिट ले लिए, यहाँ से यहाँ से, और इसकी जो हमने लंबाई माना है वो स्मॉल डी माना है, यहाँ से यहाँ तक की लंबाई हमने स्मॉल डी मान लिया। तो ये हमारा एस था, ये एस वन और एस टू है। ठीक है, अब इससे डी दूरी पर पर्दा है, डी दूरी पर पर्दा है, तो कैपिटल डी दूरी पर पर्दा मान लिया हमने कि बाई पर्दा है, देखो जरा। ठीक है, यहाँ पे ये आपका एस वन और एस टू है, ये दो स्लिट हैं और इनके बीच की दूरी डी है, ठीक। तो यहाँ से ये जो आपको समांतर रेखा दिख रहा है, इससे डी दूरी पर पर्दा है और मान के चलते हैं कि जो एस वन और एस टू है दोनों के समान दूरी पर एक बिंदु ओ है, एक बिंदु ओ है, मतलब एस वन से बिंदु ओ तक और एस टू से बिंदु ओ तक जाने में जो समय लगेगा वो बराबर होगी। तो यहाँ तक क्लियर है बच्चों। सबसे पहले हमने एक संकीर्ण स्लिट एस ले लिया है और इसके ही समांतर हम दो संकीर्ण स्लिट S one S to है और इससे डी दूरी पर एक पर्दा हमारा एक्स बाई है। एस वन और एस टू से समान दूरी पर एक बिंदु ओ है। यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, बिंदु ओ हमने मानकर चला है कि पर्दे पर ही हमारा बिंदु ओ है एस वन और एस टू से। कुल मिलाकर यदि हम कह दें कि यहाँ से यहाँ तक जाने में और यहाँ से यहाँ तक जाने में बिंदु ओ तक यदि जाएगा तो इसका पथांतर बिल्कुल दोनों का पथों का अंतर निकालें। यदि एस वन ओ और एस टू ओ निकालेंगे तो शून्य आएगा। पथांतर मतलब भैया एस वन से ओ तक जाने में, एस टू से ओ तक जाने में जो समय लगेगा उनका अंतर, इन पथों का अंतर निकालेंगे तो पथांतर शून्य होगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। फिलहाल आप इतना माना लिख सकते हो, चूंकि मैं यहाँ पे देखो पूरा कंप्लीट लिख दिया हूँ, एक एक स्टेप आपको समझाऊंगा, थोड़ा समय लगेगा बच्चों, लेकिन आप बेहतर रूप से समझ जाएंगे तो कोई दिक्कत नहीं होगी। अब मैंने आपसे कह दिया कि भाई यदि यहां पर देखो जरा, यहां पर देखो आप एस वन है और एस टू है, सही है। यहां पर एक बिंदु हमने ओ वन ले लिया। टोटल बच्चों यहां से यहां तक की जो डी यदि लंबाई है तो यहां से यहां तक आप बताओगे डी बाई टू, यही हो जाएगा ना, और यहां से यहां तक डी बाई टू हो जाएगा, ठीक है, कोई दिक्कत तो नहीं है, ठीक, ये चीज है। अब देखो जो हमारा एक पर्दा है तो ये स्लिट से प्रकाश किरणें जाएंगी और पर्दे पर टकराएंगी और जहां पे टकराएंगी वहीं पे उसका हमें दीप्त फ्रिंज प्राप्त होगा या अदीप्त फ्रिंज प्राप्त होगा। मतलब जहां पे टकराएंगी वहां पे हमें वो रंग दिखाई देगा जिसे हम दीप्त फ्रिंज बोलते हैं, और जहां पे दिखाई नहीं देगा, जहां पे प्रकाश की तीव्रता न्यूनतम है वहां पे अदीप्त फ्रिंज बोल देंगे। तो मान के चलता हूं कि एस वन और एस टू से एक प्रकाश किरणें चलती है बच्चों, जो कि पी पर मिलती है। पी पर पथांतर अलग अलग होगा। पी पर पथांतर कितना होगा, मैं आपसे यदि पूछ दूं पथांतर कितना होगा बच्चों, थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। तो पथांतर इसके लिए हमें दोनों का डिफरेंस, पथांतर का मतलब क्या होता है, दोनों का डिफरेंस, अधिक वाला में से कम वाले को घटा देंगे, यानी एस टू पी में से एस वन पी को घटा देंगे, ये पथांतर होगा भैया जब प्रकाश किरण बिंदु पी पर मिलेंगी। मैं आपसे क्या कहना चाहता था कि यदि एस वन और एस टू से प्रकाश किरणें बिंदु ओ पर आएगी तो यहाँ पर पथांतर शून्य होगा, क्योंकि एस वन से भी समान दूरी पर है, एस टू से भी समान दूरी पर, और समान दूरी पर तो दो में दो घटाओगे जीरो आएगा। लेकिन यदि प्रकाश किरणें बिंदु पी पर मिलती है जो कि ओ से एक्स दूरी पर है, ओ से एक्स दूरी पर है, तब इसका पथांतर हो जाएगा अधिक वाले में से कम वाले को घटा देंगे, यानी पथों का अंतर, तो ये पथांतर कहलाता है। ठीक है बच्चों, कोई दिक्कत तो नहीं है। एस वन क्यू का मान कितना है, कैपिटल डी है, क्योंकि इस समांतर रेखा से पर्दे के बीच की दूरी बच्चों डी मानकर चला हमने, या ओ वन ओ तक की दूरी डी ही होगी, एस टू आर की सब कुछ दूरी डी ही होगी। फिलहाल इतना आपको क्लियर हो गया होगा। ये सब कुछ माना है बच्चों, माना लिखने में कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, नहीं तो फिर आपको कंफ्यूजन में ही कंफ्यूजन बनी रहेगी, आपका डाउट क्लियर होना ही नहीं है। ठीक है, कोई दिक्कत तो नहीं है कि भाई साहब हमारे पास एक संकीर्ण संकीर्ण स्लिट है, इसके समांतर एस वन और एस टू दो संकीर्ण स्लिट है जिनकी बीच को दूरी डी है, इससे डी दूरी पर एक पर्दा है भैया, एस वन और एस टू से समान दूरी पर एक बिंदु ओ है जिसका पथांतर शून्य होगा। यदि हम मान के चले एस वन और एस टू से बिंदु ओ से एक्स दूरी पर एक बिंदु पी है जहां पर पथांतर कितना हो जाएगा, एस टू पी में एस वन पी को घटा देंगे। फिलहाल बच्चों इतना आप लोगों को लिखना है कि माना बिंदु ओ से एक्स दूरी पर पर्दे पर एक बिंदु पी है, पर्दा ही है, इस बिंदु पर पहुंचने वाले तरंगों के जो पथांतर है S two P minus S one O हो जाएगा। एस वन और एस टू मध्य बिंदु ओ है, है ना, एस वन और एस टू का मध्य बिंदु ओ वन है, तब S one Q S two R बराबर डी हो जाएगा। ये चीज़ मैंने आपको बता ही दिया, और ये डी बाई टू मैंने बताया था, हाफ हाफ कर दो बच्चों। यहाँ पे यदि इन दोनों का मध्य बिंदु ओ है, टोटल जो लंबाई यहाँ से डी है, तो इधर का डी हाफ हो जाएगा, इधर का भी डी हाफ हो जाएगा। मतलब यहाँ से एस वन ओ वन तक का डी हाफ और एस वन एस टू तक का डी हाफ, ये चीज़ पता होना चाहिए। आगे चलते हैं, मुद्दे की बात करते हैं। हमारे पास दो समकोण त्रिभुज बन रहा बच्चों, दो समकोण त्रिभुज बन रहा है। एक समकोण त्रिभुज हमारा बन रहा है, समकोण त्रिभुज बन रहा होगा, एक ऊपर वाला देखो और एक ये बड़ा वाला देखो, ठीक है। तो मैं यहां पे कह दूं P है, ठीक, फिर आपका Q है और S1 है, P Q S1। Pythagoras प्रमेय, पाइथागोरस प्रमेय क्या कहता है, कर्ण का वर्ग S1P का स्क्वायर बराबर लंब का वर्ग मतलब PQ का स्क्वायर धन S1Q का स्क्वायर, है ना, यही चीज है ना, ठीक है। S1P का स्क्वायर रहने दो बच्चों, S1Q का मान कितना है, यहां से यहां तक की दूरी कैपिटल D है, और PQ कितना बच्चों, PQ, वाह यार, PQ तो OP में OQ को घटा दें, OP में OQ कैसे घटाओगे, OP में OQ को घटा दो, PQ निकलेगा। OP का मान हमने x माना है, OQ का मान d बाई टू, हाफ देखो ये d बाई टू है तो ये भी d बाई टू हो जाएगा, तो यहां पर x minus D by two कर दूंगा, स्क्वायर हो जाएगा। कोई दिक्कत तो नहीं बच्चों, यहां तक क्लियर है। इसी प्रकार त्रिभुज समकोण हमारा है P R S two, P R S two में, ठीक है, एस टू पी का वर्ग बराबर मतलब कर्ण का वर्ग बराबर लंब का वर्ग धन आधार का वर्ग, यानी एस टू आर का वर्ग धन पी आर का वर्ग, पी आर का वर्ग। तो भैया एस टू पी का वर्ग, ये तो डी स्क्वायर होगा प्लस में, यहाँ से यहाँ तक की दूरी कितनी होगी बच्चों, तो पी से क्यू एक्स और क्यू से आर डी बाई टू, तो हमारा x plus D by two हो जाएगा, वर्ग हो गया। ये दोनों समीकरण निकल कर आ गए हैं, समीकरण एक और दो। कोई दिक्कत नहीं है, पाइथागोरस प्रमेय लगाए हैं, पाइथागोरस प्रमेय से आप निकाल सकते हो। भाई पाइथागोरस प्रमेय कर्ण का वर्ग बराबर लंब का वर्ग धन आधार का वर्ग, D square x minus D by two, ये चीज आपने निकाला, फिर x plus D by two, ये चीज आपने निकाला। समीकरण एक और दो में घटाने पर पथांतर कैसे निकालते हैं, समीकरण एक और दो को घटाकर। तो समीकरण एक कितना बच्चों, S one P S two P, अधिक वाले में से कम वाले को घटाएँगे, तो समीकरण दो में एक को घटाएँगे, है ना, S two P square minus S one P का स्क्वायर। देखो मैं थोड़ा सा कैलकुलेट करके इसलिए बता रहा हूं ताकि आपको दिक्कत ना हो सके। जब घटाएँगे तो डी स्क्वायर से डी स्क्वायर खत्म कहानी, ठीक है, बचेगा x plus D by two का स्क्वायर और बचेगा minus x minus D by two का स्क्वायर। कोई दिक्कत नहीं है, घटा तो रहे हैं। कैलकुलेट करो A square plus B square plus two A B, ठीक है, यहां पे बच्चों A square plus B square minus two A B, two से टू कैंसिल कर दो, टू से टू कैंसिल कर दो, एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर घटेगा, इससे ये घट जाएगा, बचेगा कितना एक्स डी, यहाँ पे माइनस माइनस प्लस हो जाएगा एक्स डी, मतलब टू एक्स डी, यही तो निकल कर आ रहा है टू एक्स डी। भाई साहब ये निकल कर आ रहा है, पूरा विधिवत आपको समझाया जाता। समीकरण दो में एक को घटा दिया, हमने घटा दिया भाई, डी स्क्वायर से डी स्क्वायर पहले ही कट गया, ए प्लस बी का होल स्क्वायर लगा दिया, ए माइनस बी का होल स्क्वायर लगा दिया, माइनस अंदर गुणा करोगे चिन्ह बदल ही जाएगा बच्चों, सिंपल है ही नहीं, कोई दिक्कत तो है नहीं, जो कटेगा तो काट दो। हमारा निकल कर आ रहा है टू एक्स डी। चले हम आगे की बात करें बच्चों, यहां पर आपने देख ही लिया कि S two P square minus S one P square बराबर टू एक्स डी, यहां तक तो क्लियर है ना। A square minus B square का फार्मूला क्या होता है, A plus B into A minus B, ठीक है। अब यदि बच्चों इसका मैं मान निकालूं कि S two P minus S one P, ये गुणा में इधर जाएगा तो भाग में हो जाएगा two X D upon S two P धन एस वन पी, ये चीज निकल कर आ गया एस टू पी धन एस वन पी, और इसको आप समीकरण तीन दे सकते हो। समीकरण तीन तक कोई दिक्कत तो नहीं बच्चों। S two P S one P, अब ये बोला गया कि एस वन पी और एस टू पी, यदि जो बिंदु P है, बिंदु P है O के नजदीक हो, O के नजदीक हो, अत्यंत पास आ जाए, निकट आ जाए, तो फिर एस वन पी और एस टू पी समान हो जाएगा।
यदि बिंदु P अत्यंत पास आ जाए तो S1P और S2 दोनों क्या हो जाएंगे, समान हो जाएंगे। तो बच्चों यदि हमने कहा कि बिंदु P O के निकट आ जाए तो S1P और S2P दोनों समान हो जाएंगे। तो S1P के जगह भी D कर देंगे, S2P के जगह भी D कर देंगे, तो D धन D 2D हो जाएगा। 2 से 2 काट दो तो X D upon capital D हो जाएगा। यही पथांतर बच्चों, पथांतर निकल कर आ चुका है। क्या निकल कर आया? पथांतर। देखो इतना कम समय में पथांतर आपने निकाल लिया, पथांतर आसानी से निकाल लिया। ठीक है, यहां तक क्लियर तो है ना, कोई दिक्कत तो नहीं है? यहां तक यदि क्लियर है तो फिर आगे बात करें दीप्त फ्रिंजों के लिए। तो दीप्त फ्रिंज और अदीप्त फ्रिंज कहां से समझोगे? तो आपको समझाया गया था, जानते हैं क्या चीज, संपोषी व्यतिकरण, विनाशी व्यतिकरण। संपोषी में क्या होता है कि जो तरंगे एक दूसरे से मिलती हैं तो तीव्रता अधिकतम होती है, वहां पे संपोषी व्यतिकरण होता है। तरंगे एक दूसरे से मिलती हैं तो भैया तीव्रता अधिकतम होगी तो वहां पे वो हमें चीजें दिखाई देंगी, उसका प्रतिबिंब भी दिखाई देगा, तो वो दीप्त फ्रिंज होगा। दीप्त फ्रिंज मतलब दिखाई देना, सिंपल है। संपोषी व्यतिकरण में दिखाई देता है। तो जो अधिकतम तीव्रता होता है बच्चों, लैम्डा बाई टू का समगुणक होता है। ये चीज मैंने पहले वक्त कराया था। यदि आप लोग करे होंगे, पढ़े होंगे तो कोई दिक्कत नहीं है, और नहीं पढ़े होंगे तो यहाँ पर आप क्या बताएं, कुछ भी हो सकता है भाई साहब, नहीं बनेगा। कहने का मतलब ये हुआ। देखो क्या बोला गया कि दीप्त फ्रिंज के लिए तीव्रता जब अधिकतम होती है तो जो उसका पथांतर होता है, पथांतर हमारा एक्स डी अपान डी आया, वो लैम्डा बाई टू का समगुणक है। समगुणक मतलब टू एन, विषम गुणक मतलब टू एन माइनस वन, लेकिन समगुणक की बात करें तो टू एन, टू एन का लैम्डा बाई टू का समगुणक होता है। ठीक है, टू से टू काट दो बच्चों, तो जो हमारा डी का मान निकल, एक्स का मान निकल कर आ जाएगा तो कितना आएगा, पक्षांतर हो जाएगा N lambda D by two. ठीक है, जहां पर एन बराबर कितना हो सकता है, एक दो तीन चार पाँच छः। ठीक है, कोई दिक्कत तो नहीं है। अधिकतम तीव्रता के लिए जब बात करेंगे तो लैम्डा बाई टू का समगुणक होता है, कितना होता है, ये जो पथांतर होता है लैम्डा बाई टू का समगुणक होता है। तो पथांतर X D lambda by two का समगुणक टू एन, टू से टू कैंसिल कर दो, डी को पक्षांतर कर दो, ठीक है, तो एक्स का मान निकल कर आ जाएगा, जहां पर एक्स का मान जीरो तो नहीं होना चाहिए यार, जीरो से हो सकता है ना, हाँ जीरो से ले लो, है ना, जीरो से, क्योंकि संपोषी के लिए जीरो से चलता था, तो जीरो एक दो तीन ले लो। ठीक है, यहाँ पर देखो जीरो है मतलब केंद्रीय दीप्त फ्रिंज की स्थिति ज्ञात होती है, बिल्कुल बिंदु ओ पर। ठीक है, फिर एक रखेंगे तो प्रथम, दो रखेंगे द्वितीयक, तीन रखेंगे तो तृतीयक। अब यदि बात कर लें इसी प्रकार अदीप्त फ्रिंज, अदीप्त फ्रिंज में क्या होता है बच्चों, लेमडा बाई टू का विषम गुणक, तो जहाँ टू एन था टू एन माइनस वन कर दो, कुछ नहीं है, टू एन था तो टू एन माइनस वन कर दो, है ही क्या है, कुछ भी नहीं है, पक्षांतर कर दो, एक्स का मान निकल कर आया। भाई न्यूनतम तीव्रता, अदीप्त फ्रिंज मतलब न्यूनतम तीव्रता, और न्यूनतम तीव्रता में बच्चों लेमडा बाई टू का विषम गुणक होता है। विषम गुणक मतलब टू एन माइनस वन, जहाँ सम की बात आए तो, आ जाए तो टू एन, विषम गुणक की बात आ जाए तो टू एन माइनस वन। तो जो पथांतर एक्स डी अपान डी मैंने निकाला वो विषम गुणक है लेमडा बाई टू का, तो विषम मतलब two n minus one lambda by two. यहाँ से हम स्मॉल एक्स का मान निकाल सकते हैं, कैपिटल डी पक्षांतर हो जाएगा, स्मॉल डी इधर डिवाइड में हो जाएगा, जहाँ पर एन बराबर एक दो तीन, इस स्थिति में अदीप्त फ्रिंजों की स्थितियाँ प्राप्त होती है। यहाँ तक क्लियर है, यहाँ सब कुछ कंप्लीट है। फिलहाल बच्चों अभी हम दीप्त फ्रिंज के लिए फ्रिंज चौड़ाई और अदीप्त फ्रिंज के लिए फ्रिंज चौड़ाई निकाल सकते हैं। कैसे निकालेंगे, बहुत सिंपल वे से हम आपको निकालना सिखाते हैं। देखो कैसे, थोड़ा तरीका होना चाहिए ना यार। तरीका क्या है कि जैसे हम यदि आपसे कह दें कि दीप्त की चौड़ाई, मान लो यहाँ पे मैं कुछ इस प्रकार से पर्दा बनाया, ये दिखने वाला है, ये दिखने वाला है, फिर यहाँ पे बीच में नहीं दिखता, फिर दिखता है, ठीक है, फिर ये नहीं दिखता, फिर दिखता है, फिर ये नहीं दिखता, फिर दिखता है। मतलब ये मेरा अदीप्त है, अदीप्त है, है ना, अदीप्त फ्रिंज है। इसकी जब चौड़ाई मुझे निकालना है तो दो दीप्त में अंतर, दीप्त में अंतर निकालेंगे, इन दीप्तों के बीच का अंतर निकालेंगे तो अदीप्त की चौड़ाई निकल आ जाएगी। कुछ समझे बात को कि हमें बीच का ये अदीप्त पता है, इस अदीप्त को निकालना है तो दीप्त के बीच का कितना डिफरेंस है, इनके बीच का डिफरेंस निकालेंगे तो चौड़ाई निकल कर आ जाएगा। और यदि बच्चों मुझे इस दीप्त का निकालना है, ये दीप्त है, इस दीप्त का निकालना है तो दो अदीप्त की चौड़ाई निकालेंगे, दो अदीप्त के बीच की अंतर। समझ में आया कुछ? कि यदि हमें ये अदीप्त दिख रहा है, ये दिख नहीं रहा है, इसकी चौड़ाई निकालना है तो दीप्त के बीच में डिफरेंस निकालेंगे, और यदि हमको दीप्त का चौड़ाई निकालना है तो दो अदीप्त के बीच का चौड़ाई निकाल, मतलब दो अदीप्त के बीच का अंतर निकालेंगे। क्रमशः इन सबका मान दिया रहेगा, इनका मान दिया रहेगा, इसमें इसको घटाएँगे तो इसका मान आ जाएगा। यदि हमें भाई इसको निकालना है तो अदीप्त में अदीप्त को घटाएँगे तो दीप्त का निकल कर आ जाएगा। यानी जो दिख रहा है उसका चौड़ाई कैसे पता चलेगा, जो नहीं दिख रहा उनके बीच के अंतर का।
समझ में आया? हम क्या कहना चाहते हैं बच्चों, थोड़ा समझने की कोशिश करो। फ्रिंज चौड़ाई निकालना है हमें, फ्रिंज चौड़ाई, ये फ्रिंज चौड़ाई, फ्रिंज चौड़ाई कैसे निकलेगा? फ्रिंज चौड़ाई कैसे निकलेगा? दीप्त के लिए जब निकालना चाहेंगे तो अदीप्त फ्रिंजों की जो दूरी है उनके बीच का अंतर निकालेंगे। समझ रहे हैं ना? यानी दो अदीप्त हैं, दो अदीप्त हैं बच्चों, जैसे मैंने यहां पर कहा दो अदीप्त हैं, ये मेरा दीप्त है, फिर अदीप्त हो गया, फिर दीप्त हो गया, फिर अदीप्त, फिर दीप्त, फिर अदीप्त, फिर दीप्त। समझ रहे हो? तो ये मेरा दीप्त है और ये मेरा अदीप्त है, ठीक है, फिर दीप्त है, ये दीप्त है, फिर अदीप्त है। तो जब इसकी चौड़ाई निकालनी है दीप्त की, तो दो अदीप्तों के बीच का अंतर निकालना है, क्योंकि इधर भी अदीप्त है, तो दो अदीप्तों की दूरी का अंतर निकालेंगे तो चौड़ाई निकल कर आ जाएगा दीप्त का, और यदि दो दीप्तों के बीच का अंतर निकालेंगे तो चौड़ाई आ जाएगा अदीप्त का। समझ में आ गया? कोई दिक्कत तो नहीं है? अब मैं x बराबर आपसे कहा कि xn है तो ये two n minus one lambda d upon two d ये मान निकल कर आया था, अभी जस्ट आपने देखा, क्योंकि यदि दीप्त की चौड़ाई निकालना है तो दो अदीप्तों के बीच का अंतर निकालना है, ठीक है। मतलब n, n का मतलब है अंतिम वाला xn, और इसके पहले, इसके पहले xn minus one रहा होगा। समझने की कोशिश करो ना कि मान लो ये दसवां नंबर का भैया दीप्त मतलब अदीप्त है, तो ये नौवें नंबर का होगा, तो x minus n, x n minus one, x n minus one, इस स्थिति में two n minus one minus one फिर bracket lambda d upon two d, मतलब दो एक कम दो, दो एक कम दो माइनस एक lambda d upon two d, तो फिलहाल कितना आ जाएगा two n minus three lambda d upon two d. बिल्कुल समझ में नहीं आ रहा है सर, क्या समझा रहे हो, कुछ समझ में नहीं आ रहा है। मैं ये कह रहा हूं बच्चों कि ये अदीप्त के बीच का अंतर निकालना है, तो अदीप्त की जो फ्रिंज चौड़ाई है, मतलब, आ, एक प्रकार से दीप्त फ्रिंज के चौड़ाई निकालने के लिए अदीप्त की केंद्रीय से जो दूरी है, फ्रिंज की जो दूरी है x है बच्चों, x का मतलब क्या है, दूरी है, तो n के लिए two n minus one upon two d lambda d ये निकल कर आया था। ये कहां से निकल कर आया था, ये निकल कर आया था। हमें दो अदीप्त चाहिए, तो एक हमने एक्स एन निकाल लिया और एक निकाला एक्स एन माइनस वन, तो two n minus three upon two d आया, जो इस प्रकार से मैंने निकाला कि एक्स एन बराबर इतना, एन माइनस वन के लिए मैंने क्या किया, एन की जगह एन माइनस वन रखा तो इसको कैलकुलेट किया, इतना आ गया। अब इनके बीच का अंतर निकालना है, इनके बीच का अंतर निकालना है, तो अधिक वाले में से कम वाले को घटाएंगे, अधिक वाले में से कम वाले को घटाएंगे, तो घटाएंगे तो कुछ इतना वैल्यू आ जाएगा लैम्डा डी अपान डी। यही है आपका दीप्त फ्रिंज के लिए चौड़ाई। दो अदीप्तों के बीच का अंतर निकालेंगे तो दीप्त का चौड़ाई निकल कर आएगा, ये पहले से मैं बता दिया। और जब अदीप्त की चौड़ाई निकालना है बच्चों, अदीप्त फ्रिंज की चौड़ाई निकालना है तो दो दीप्तों के बीच का हम अंतर निकालेंगे। दो दीप्त का अंतर कैसे, जैसे एक्स एन बराबर आपने पढ़ा है भाई, अदीप्त के लिए निकालना है तो दीप्त का हम एक्स एन का मान निकालते हैं तो एन लैम्डा डी, ऐसे ही ना होगा स्मॉल डी। और यदि मैं एन माइनस वन की बात करूं तो कितना हो जाएगा n minus one lambda d upon d. अब इन दोनों के बीच में डिफरेंस निकालना है तो कैसे डिफरेंस निकालेंगे, n lambda d upon d minus n minus one lambda d upon d. Calculate करो, n lambda d upon d minus में n lambda d upon d और minus minus plus lambda d upon d, ये कट जाएगा बच्चों, तो लैम्डा डी अपान डी, ये फ्रिंज चौड़ाई आ गया। फ्रिंज चौड़ाई इतना सरल है, फ्रिंज चौड़ाई बहुत आसान है, फ्रिंज चौड़ाई बहुत आसान है भैया। एनवी दीप्त फ्रिंज के लिए केंद्रीय फ्रिंज की दूरी x n, n minus one भी के लिए फ्रिंज की दूरी एक्स एन माइनस वन, तो फिर दोनों के बीच की दूरी के लिए हम डिफरेंस निकालेंगे तो ये हमारा निकल कर आ जाएगा। तो ये हमारा आ गया बच्चों क्या, फ्रिंज चौड़ाई। तो चाहे दीप्त के लिए बात करो चाहे अदीप्त के लिए बात करो, बहुत ही सिंपल है, ठीक है। तो फ्रिंज चौड़ाई इतना ही है बच्चों, इसके अलावा कुछ नहीं है। बस थोड़ा सा फोकस करना पड़ता है कि दो दीप्त फ्रिंजों के बीच का अंतर निकालेंगे तो अदीप्त की चौड़ाई निकल आ जाएगी, अदीप्तों के अंतर निकालेंगे तो दीप्त का चौड़ाई निकल कर आ जाएगा। उम्मीद करता हूं आज का वीडियो पसंद आएगा, पसंद आए तो लाइक करके शेयर कर दें बच्चों। और इसका मैं हैंड रिटन नोट्स मात्र हंड्रेड रुपीज़ में आपको प्रोवाइड करता हूं ताकि आप लोगों को प्रॉपर रूप से तैयारी हो सके। जैसे कुछ चीज़ें आपको समझ में नहीं आती होगी जो कि नोट्स में आप बेहतर रूप से पढ़ सकते हैं, देख सकते हैं। और वीडियो पसंद आए तो लाइक करके शेयर कर दें। हंड्रेड रुपीज़ चार्ज है। कंटेक्ट नंबर छियानवे पचासी उनतीस इक्यानवे उनचास, छियानवे पचासी उनतीस इक्यानवे उनचास। जय हिंद, वंदे मातरम।